तो जो अकली डिवल्टीव người का प्रीमें लाइव इवेंट होने वालए कुछ प्रपर्री ऑष्राइव साॉदीन अरेव्येट आंपल गेंद evangelical चैन्बर कोईशन है यह सभी को पता है कि इस साल डॉडबली ऐलिमिनेशन चेम्बर जेजा साउधी अरेबिया में करवाएगी और जब भी डॉडबली का कोई इवन्ट साउधी अरेबिया में होता है एक भड़ा कोश्य नहीं होता है कितने लेजंड्स वापसार हैं और कौन कौन से ड्रीम माचे हैं अब साउधी अरेबिया के इंडर काफी लोग का मान यह की गोल बग वापस आएंगे तो इस वीडिये के अंडर हम लोग चार पॉसिबल चीजे डिसकस करने वाले जो कि रोमन के साथ होंगे एलिमिनेशन चेम्बर में तीन में मैंचिस और उनके अपने इंक्लिड लेक हमने देखा 30 minutes to all rumble match के अंडिंग के अंडर Drew McIntyre भचे हुए थे और आखरी में Lesnar ने उन्हें Eliminate किया उसके बाद Drew McIntyre ने अपने इंटर्व्यू में कहा भी कि भईया Lesnar ने उनके सारे सपने बगरा चीन लिये वो audience के सामने fans के सामने इंग moment चाह रहे थे जोगी शाद उने इस साल मिल सकता था लेकिन unfortunate way में Lesnar ने उन्हें Eliminate कर दिया अब जिस तरह किसे मैकिंटार के इस मैच के अंदर booking होई इससे साफ पता लगे कि WWE return के बाद भी एक लंबे टाइम बाद में मैकिंटार को स्ट्रॉंग वे में बुक करने वाली है और आगे से clean sign हो सकता हम 2022 में होने वाला था लेकिन Drew McIntyre को इंजिरी होती है वो WWE से बाहर जाता है अब WWE को मौका मिलता है फाइनली रोमन वर्सिस से त्रॉलिंस की मैस करवाने का जिसका हसाब भी फिलाल थोड़ में पकाऊंगा pending टाइप से क्योंकि डिस्क्वालफिकेशन से से सेथ की विक्ट्र 22 के लिए और में भी हो सकता है घॉ सकता है अब बात करें सेंद्ध आपोणेट की बार में तो जो मैं 2 एकिन्द ऐ Dale 보고's कर रकना रह सकता है और को मांसूर को और मीरे हिसाब से एक Elimination Chamber match में आईनों टोटरल आएगे छे सूपरस्टार होते हैं तो शायद यहां पर दो दो चार एक पांची हुए एक और कोई सूपरस्टार आजेगा SmackDown के तरफ से चुकि शायद इसको जॉइन कर लेगा और Roman रेजोंच ऐसे सूपरस्टार के खिलाफ अपनी Championship को Defend करेंगे क्योंकि SmackDown के पास actual में उतना जादा तकड़ा रॉस्टन नहीं रोमन के सारे पूरी जो रेटिंग्स है वो चल रही है और इस हफते तो रोमन को डॉमिनेट हुए में बुक करना चाहिए तो शायद ऐसे कुछ मैच हमें देखने के लिए जहां पर यह कुछ सूपर स्टार फेस करेंगे रोमन रेंस के लिमनेशन चींबर मैच में और ऑफकॉर्स इसके चाहां से काफी अची खास है अब जो मैं नंबर थर्ड के साओधी अरेबिया 2022 के अंदर एलिमिनेशन चेंबर 2022 के लिए से कहने कोई ड्रीम मैच है पहले होने वाल था डवल डबली में लगे जब साओधी अरेबिया कोई मैच ड्रीम माच नहीं होता है यहां सारे माच इस पॉसिबल होते है इस गोल्बग वर्स रोमन रेंज इस प लेने का ट्राय करते हैं और रोमन इस वाले मैच को लीव कर जाते हैं जो ड्रीम माच हो पेंडिंग का पेंडिंग रह गया और देखा जाए तो अच्छी बात वियो वर्ना भया पफॉसिज गोल्बग होता क्या ही मजा था ना क्राउट चेर करता ना क्राउट भू करता न लिए और चाहिए वो गोल्बग वर्सिज रोमर रेंज और इवन जो गोल्बग का डवलबले कॉन्ट्रायक्ट है अभी फिलाल उसमें एक मैच बाकि और गोल्बग ने कहा है कि वो एक मैच डिफिनेटली कंपीट भी करना चाहेंगे रोमर रेंज के साथ में तो एक तरह क मिलेगा क्योंकि गोल्बग ने ब्रॉक लेसनर को हराया हुए तो शायद डवल डवल अगर इस वाले साइकालोजी साइकालोजी कहते जो भी कहलो इस अगर आईडे के साथ जाना चाहेगी तो शायद हमें रेंज से पहले फाइनली रोमन वर्सिज गोल्बग का माज देखन अब बात करें फाइनल चीज के बार में जो कि रोमन के साथ हो सकते हैं इलमिनेशन चीमबर दो हजार बाइस में और वह यह की शायद रोमर रेस वैकेशन की ऊपर चले जाए इनो सुने में थोड़ा वियर्ड लगेगा क्या रोमन का मैच नहीं होगा लेकिन अगर देखा जाए इस साल को जो इलमिनेशन चीमबर का मैच कारड है वो शायद मेंली मेरे हिसाब से डवल डबली टाइटल की तरफ जा रहा है यानिकि जो में फ्यूड होने वाला इस पूरी चीज का वो डवल डबली चैंपेशिप होगी अंटिल और अनलेस यहां गोल बग वापस न इसलिए मेरे हिसाब से कि डवल डबली रोमन को वेकेशन के उपर भेज भी देती है जो की बात उन्होंने पहले मेंशिन की थे अगर आपको याद होगा कि अगर सेथ फ्रीकिंग रॉलेंस हार जाते हैं उनका माच फोश्वीट हो जाएगा रॉल डॉम्ल से और रोमन वेक के उपर चले जाएंगे और स्किप कर देंगे साओधी रेबेकर शोब वरना भाई यह डवल डबली रोमन को निचोड़े ना और वह टिकेट सेलिंग के लिए ऐसा कभी होता है निवल डबली में लेकिन मेरी दिमाग में आइडिया आया तो मुझे लग क्यों ना वीडियो सब्सक्राइब करेंगे साओधी अरेबिया के शोब को और फिर से मैं कह रहा हूं इसका चांस बहुत ही जादा लोग है अब मुझे नहीं पता मैंने वहियात वाली प्रेडिक्शन क्यों कर दाली बाइद अब आज की वाली वीडियो पसे यही तक थी अगर यह वाली वीड कियर